Hello everyone, about travel info YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम nand baba mandir के दर्शन करेंगे, जहां nand baba अपने पूरे परिवार के साथ विराजमान है। Nandgaon उत्तर प्रदेश राज्य के mathura ज़िले में स्थित है। नंद भवन का इतिहास लगभग पाँच हज़ार वर्ष से अधिक पुराना है। Nandgaon सबसे प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है और नंदीश्वर पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। nand baba का यह मंदिर भगवान श्री कृष्ण के पिता नंदराय जी को समर्पित है। इस मंदिर तक पहुंचने के लिए पहाड़ी पर थोड़ी सी चढ़ाई करनी पड़ती है। यह मंदिर अठारहवीं शताब्दी में भरतपुर के जाट राजा रूपसिंह द्वारा बनवाया गया था। कहा जाता है गोकुल में कंस के अत्याचारों से परेशान होकर nand baba ने गोकुल गांव को छोड़ दिया था और अपने नाम से Nandgaon की स्थापना की थी। Nandgaon में मौजूद इस मंदिर में nand baba अपने पूरे परिवार के साथ विराजमान हैं। अभी हम मंदिर की ओर जा रहे हैं और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, मंदिर की ओर जाने वाले रास्ते को लाल पत्थरों द्वारा बनाया गया है। रास्ता बहुत अच्छा है, चलने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। कुछ मिनट में ही आप मंदिर के द्वार पर पहुंच जाएंगे। अभी हम मंदिर के द्वार पर पहुंच गए हैं। मंदिर का प्रवेश द्वार बहुत ही सुंदर बनाया गया है और पत्थरों पर नक्काशी भी की गई है। कुछ सीढ़ियां चढ़ने के बाद हम मंदिर प्रांगण में पहुंच जाएंगे। मंदिर प्रांगण में हमने प्रवेश कर लिया है। ये मंदिर प्रांगण का नज़ारा है जो बहुत ही खुला और बहुत ही साफ सुथरा है। ये मंदिर के ऊपर छत का निर्माण भी किया गया है, जहां श्रद्धालु जाकर ऊपर पूरे Nandgaon का दर्शन कर सकते हैं। यहाँ से Nandgaon बहुत ही सुंदर दिखाई पड़ता है। अब मैं आपको मंदिर की छत के ऊपर लेकर चलता हूँ, जहाँ से आप पूरे Nandgaon का दर्शन कर सकते हैं। छत के ऊपर एक विशाल घंटा भी लगाया गया है, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं। नज़ारा बहुत सुंदर है और मौसम भी बहुत साफ है। आप देख सकते हैं आकाश कितना नीला और साफ दिखाई दे रहा है। ये है छत का नज़ारा। अब हम nand baba के मंदिर के अंदर आ चुके हैं। यहाँ श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं।
बलदेव की, राधा रानी की प्रेम से बोलो राधे राधे।
पुजारी जी यहाँ की महिमा के बारे में बता रहे हैं।
देखिए अंदर में नंद जी का पूरा परिवार है। अंदर कोई राधा कृष्ण नहीं है कि राधा कृष्ण का दर्शन किया और निकल गए। अंदर में nand baba, यशोदा जी, कृष्ण, बलदेव, राधा रानी और भगवान के मित्र हैं dhansuka और mansuka. अंदर जाने में प्रतिमाओं का दर्शन समझने में, क्योंकि जब तक मालूम ही नहीं हुआ कि कौन सी प्रतिमा है तो फायदा ही क्या है दर्शन का। और दर्शन ही कैसे करोगे, भाभी कैसे लाओगे मंदिर में? भाभी तो लाना है भगवान के प्रति। तो अंदर में आप बैठोगे, ये आपका सौभाग्य है, पांच मिनट बैठने को मिलेगा। और अंदर में पुजारी जी बताएंगे ये ये प्रतिमाएं और ये प्रतिमाओं का महत्व है। सब लोगों को पांच मिनट का अवसर मिलेगा। अंदर एक बार में सौ लोग आते हैं और सौ लोगों को पांच से दस मिनट का समय लगता है अंदर जाने, आने में, निकलने में, सब दर्शन समझने में।
सौ लोग एक बार में अंदर जाएंगे, बाकी के दूसरी बार में जाएंगे। दस मिनट का अंदर आएगा, कोई हल्ला गुल्ला धक्का मुक्की करने की जरूरत नहीं है। शांति बनाए के रखो, एक दूसरे की सहायता करो और भगवान का दर्शन करो।
मंदिर में हमने प्रवेश कर लिया है और मेरे ठीक सामने भगवान श्री कृष्ण balram ji के साथ विराजमान हैं और उनके साथ नंद बाबा और yashoda maiya भी हैं। साथ में yashoda maiya के राधा रानी विराजमान हैं। वहीं nand बाबा के साथ में भगवान श्री कृष्ण के मित्र dhansuka और mansuka विराजमान हैं। आप भी वीडियो के माध्यम से मंदिर के दर्शन कीजिए और आशीर्वाद प्राप्त कीजिए। जब कभी भी आप mathura आएँ तो nand बाबा के इस मंदिर के दर्शन अवश्य कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय श्री कृष्णा।